हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में 2024 में जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी कोर्स में हो, यानी कि UG, PG, diploma, advance diploma, आप किसी भी कोर्स में Jamia me admission लेना चाहते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Jamia में अगर आपका वेटिंग लिस्ट में आया है तो waiting कैसे clear होगा उसके बारे में, और इन शॉर्ट में एडमिशन प्रोसेस भी समझाएंगे, चाहे आप सेलेक्टेड कैंडिडेट हो या फिर आप सेलेक्टेड कैंडिडेट्स नहीं हो। इंपॉर्टेंट ये है कि ये वीडियो उन हर स्टूडेंट के लिए है जो इस बार एडमिशन लेना चाहते हैं Jamia में, चाहे वो बैचलर कोर्स हो या फिर मास्टर्स या diploma, advance diploma, PG diploma या फिर बीटेक, किसी भी कोर्स में Jamia me admission लेना चाहते हैं। Jamia में waiting कैसे clear होता है, waiting का क्या प्रोसेस है, इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फ़ायदा आपको होगा। बाकी ये है कि जो भी updates आता है उसको लेकर अपडेटेड रहने के लिए भी सब्सक्राइब कर लिया और लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब आगे आगे स्टार्ट करते हैं। इम्पॉर्टेंट ये है कि अभी रिसेंट में जितने भी रिजल्ट्स आए हैं या फिर जो भी रिजल्ट्स आएंगे उस रिजल्ट में तीन चार बातें देखिएगा। एक तो ये कि किस कोर्स का रिजल्ट है वो ये आपको टॉप पे दिखेगा, किस डेट में पब्लिश है वो दिखेगा, और यानी यहाँ पे भी दिख जाएगा और टॉप में दो जगह कोर्स का नाम दिख जाएगा। इसके अलावा किस डेट में एडमिशन होगा वो दिख जाएगा आपको, और साथ ही किस डिपार्टमेंट में होगा वो दिख जाएगा। यानी फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस का जो डीन ऑफिस है जो कि Jamia के गेट नंबर सेवन में, इसलिए आप देखिएगा मतलब अलग अलग कोर्सेज का अलग अलग फैकल्टीज़ है, फैकल्टी ऑफ डिपार्टमेंट है, तो आपको वहाँ पे एडमिशन मिलेगा। तो जैसे जो बीबी वाले कैंडिडेट्स है उनका एडमिशन कहीं और होगा, कैंपस में होगा लेकिन डिपार्टमेंट अलग अलग होगा, तो इस तरीके से आपका डिपार्टमेंट मेंशन होगा। तो ये हो गया तीन चार चीज़ें। पहला, किस कोर्स में आपने फॉर्म अप्लाई किया था, आ, किस डेट में एडमिशन मिल रहा है और किस डिपार्टमेंट में जाकर एडमिशन लेना होगा जो कि Jamia गेट नंबर एट पे है। अब यहाँ पे वो लिस्ट में तीन चार बातें होगा, जैसे अभी तो तीन बातें तो बता दिए। दूसरा ये कि उस कोर्स का कट ऑफ कितना गया है। अब हो सकता है आप एमए पॉलिटिकल का दी हो या बीपीटी का दी हो, किसी भी कोर्स का दी हो, हो सकता है, तो ये कट ऑफ पता चल पाएगा। और साथ ही फिर ये दिखेगा इसी के जस्ट नीचे कैटेगरी बाय, जैसे जनरल का देख लीजिए, ये जनरल में ये वो स्टूडेंट है जो सिलेक्टेड है बीए में। इसी तरीके से आ, अभी जनरल का ही, क्योंकि टोटल जनरल का इस बार 28 सीट है, पिछले साल से इस बार बढ़ गया है। और भाई मुस्लिम कैटेगरी में जो सीट्स है वो 18 सीट्स है, 18 नहीं बल्कि 20 सीट्स है। तो 20 सीट्स हो गया मुस्लिम कैटेगरी का, 28 हो गया जनरल का। उसके बाद अभी ये सेलेक्टेड कैंडिडेट है, इनको एडमिशन लेना होगा चौबीस से छब्बीस जून के बीच में। इसके बाद ये मुस्लिम ओबीसी का हो गया, मुस्लिम ओबीसी का टोटल जो सीट्स यहाँ पे है आ, वो आपका सेवन सीट्स है, देख सकते हैं। इसके बाद मुस्लिम वुमेन का भी सेवन सीट्स है और Jamia इंटरनल का तीन सीट्स और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी का जो स्टूडेंट है उसका यहाँ पे एक सीट है, सॉरी दो सीट्स है। और पीडब्ल्यूडी में अलग अलग कैटेगरी है, तो ये देख लिया अलग कैटेगरी के हिसाब से सीट्स यहाँ मेंशन है। और जम्मू कश्मीर का यहाँ पे दो सीट्स यहाँ पे रिजर्व है, ठीक। तो यहाँ तक आपने देखा कि कैटेगरी वाइज क्या कट ऑफ गया है और कौन कौन स्टूडेंट सेलेक्ट हुए वो, इनको एडमिशन कब मिलेगा, चौबीस से छब्बीस जून के बीच में। अब अगर मान लीजिए चौबीस से छब्बीस जून के बीच में मान लीजिए टोटल जो सीट है सपोज करिए कि एटी सॉरी आप एज्यूम करिए कि सेवेंटी सीट्स है, और इस सेवेंटी सीट्स में क्या हुआ कि एडमिशन जो है मुश्किल से चालीस बच्चों ने लिया, तीस बच्चों ने नहीं लिया। लेकिन कैसे, अगर आप मान लीजिए देखिए जनरल में सीट आपने अट्ठाईस देखा, तो मान लीजिए जनरल में जो है सिर्फ दस बच्चों ने एडमिशन, अठारह बच्चों ने एडमिशन नहीं लिया। इस तरीके से मुस्लिम कैटेगरी मान लीजिए कि टोटल ट्वेंटी सीट्स है सपोज, तो ट्वेंटी में मुस्लिम मान लीजिए कि सिर्फ दस स्टूडेंट ने एडमिशन लिया, बाकी दस ने एडमिशन नहीं लिया। तो आप देख रहे हैं ना कि मुस्लिम में दस सीट खाली रह गया, जनरल में अठारह सीट्स खाली रह गया। ऐसे ही मुस्लिम ओबीसी में भी हो सकता है और ओबीसी में भी हो, एस सी एस टी में भी हो सकता है, या बाकी जो कैटेगरी उसमें भी हो सकता है। तो अब देखिए क्या होगा, waiting कैसे clear होगा। आप जनरल के हिसाब से देखा है, जनरल में अठारह बच्चों ने एडमिशन नहीं लिया, तो अब जो सेकंड लिस्ट आएगा, अब जो सेकंड लिस्ट आएगा उसमें जो बच्चों का नाम आएगा उन स्टूडेंट का नाम आएगा जो रैंक में वेटिंग लिस्ट में टॉप पे हैं। जिससे कि आप अभी इतना तो समझ में आ रहा है कि हाँ भाई जनरल में अठारह स्टूडेंट एडमिशन नहीं लिया, तो उन अठारह में किसको मौका मिलेगा। तो जनरल कैटेगरी में जो अठारह नंबर तक शुरू वन से लेकर के एटीन तक जो वेटिंग में है, यानी ये ये सारा एटीन तक जो ये सारे वेटिंग वाले कैंडिडेट है, कैसे, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है वेटिंग लिस्ट फर्स्ट। तो अब जो waiting clear होगा, यानी सेकंड जो लिस्ट आएगा, उस सेकंड लिस्ट में अगला लिस्ट में जो आएगा वो वेटिंग में जिन बच्चों का नाम आया है और उसमें किन बच्चों का नाम आएगा, जिनका शुरू से सीरियल नंबर वन से लेकर एटीन तक नाम है ना, इनको मौका मिलेगा जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट है, क्योंकि सीट्स जनरल में एटीन वैकेंट रह गया है। ऐसे ही मान लीजिए कि मुस्लिम कैटेगरी में भी सेम सीन है, मतलब मान लीजिए कि मुस्लिम कैटेगरी में भी बच्चों ने दस एडमिशन लिया, दस नहीं लिया, तो उस केस में भी क्या होगा कि मुस्लिम कैटेगरी में जो सीट्स खाली रह गया है, यानी मुस्लिम कैटेगरी में जो वेटिंग में जो कैंडिडेट्स हैं उनका waiting clear होगा। अब वो कैसे देखे समझाते हैं, जैसे ऑलमोस्ट जो है टू फिफ्टी के आसपास उन्होंने वेटिंग निकाला है जनरल का, अभी भी है एक सेकेंड, टू एटी waiting इन्होंने निकाला है। अब इस तरीके से देखिए मुस्लिम का मैं दिखा रहा हूँ, ये मुस्लिम का वेटिंग लिस्ट है। अब मान लीजिए कि मुस्लिम में मुस्लिम कैटेगरी में ट्वेंटी सीट्स था और बच्चों ने दस ही एडमिशन लिया, उस केस में जो रिमेनिंग जो दस सीट्स जो वेटिंग फुल किए जाएंगे, कराए जाएंगे, वो शुरू से जो दस रैंक रैंक तक है इनको अब मौका मिलेगा। तो समझ में आ रहा है कि वेटिंग कैसे clear हो रहा है, मतलब कैटेगरी वाइज के हिसाब से waiting clear होगा, ठीक है, कैटेगरी वाइज के हिसाब से। हाँ, ऐसा हो सकता है कि कट ऑफ अगर कम चला जाए तो फिर हो सकता है कि आपका नाम ऊपर नीचे हो जाए, मतलब अगर आप ओबीसी हैं तो मुस्लिम में दे दे, क्योंकि कट ऑफ ज़्यादा कम जाने की वजह से ऐसा हो जाता है। लेकिन यह है कि वेटिंग कैसे clear हो ये समझ में आना चाहिए आपको। मैं फिर से रिमाइंड कर दूँ, अगर आप जनरल कैटेगरी में ट्वेंटी एट सीट्स है और इसमें सिर्फ दस बच्चों ने एडमिशन लिया तो अठारह सीट्स खाली रह गया। अब ये अठारह सीट्स फुल कैसे होंगे, जो वेटिंग लिस्ट में शुरू के टॉप के एटीन स्टूडेंट को मौका मिलेगा। अब इस एटीन में भी मान लीजिए दस स्टूडेंट एडमिशन लेते हैं तो कहने के एट सीट खाली हो गया। तो एटीन के बाद जो बच्चे हैं, यानी कि वेटिंग लिस्ट में वन से लेकर एटीन के बाद के जो बच्चे हैं, यानी कि नाइनटीन से मान लीजिए नाइनटीन से ट्वेंटी फाइव तक के जो बच्चे हैं उनको मौका मिलेगा। ऐसे ही आ, जब तक सीट्स ना फुल हो जाए तब तक वेटिंग लिस्ट वालों को मौका मिलेगा। तो वेटिंग कैसे clear हुई आपको पता चल गया। ऐसे ही सेम प्रोसेस हर एक कोर्स में होगा, मतलब चाहे वो Diploma वाले स्टूडेंट हो, बीटेक वाले स्टूडेंट हो या CUET वाले एस्पिरेंट हो, सबका, क्योंकि सब Jamia जो है अब वेटिंग लिस्ट भी निकालता है। तो ये है रहा Jamia का वेटिंग लिस्ट कैसे clear होता है उसके बारे में बताया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करिएगा और ये जो प्रोसेस मैंने समझाया जरूर होपफुली आपको हेल्प करेगा।
साथ ही मैं ये भी मैं बता दूं कि अगला जो वीडियो होगा वो क्योंकि आप जाहिर सी बात है आपका सिलेक्शन Jamia में हो चुका है, तो एफिडेविट कैसे बनवाना है बहुत ईजी, बहुत आसान तरीके से, बहुत ईजी वे में आप बनवा सकते हैं। मात्र 10 मिनट लगेगा आपको बनवाने में। तो वो हम डिटेल कल वीडियो अपलोड करके बताएंगे, आप उसको ढंग से देखिएगा, उससे फ़ायदा आपको बहुत मिलेगा, क्योंकि इसमें स्टूडेंट के साथ दिक्कत होता है एडमिशन के टाइम में, तो एफिडेविट के बारे में आपको बता देंगे। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है कमेंट कीजिए। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिया और जैसे ही अपडेट आता है अपडेट के लिए। Thank you.